The students of UP board class 10th, आपको पता है कि आपके कोर्स में अगर कोर्स को मोटे-मोटे रूपों में डिवाइड करें तो एक Prose, पोएट्री, सप्लीमेंट्री और ग्रामर का कोर्स बटा हुआ है। Prose में फर्स्ट लेसन है The Enchanted Pool. Enchanted chant शब्द है ये, चांट यानी होता है वैसे मंत्र जपना। एनचांटेड अर्थात इसको कह सकते हैं अभिमंत्रित, अभिमंत्रित या इसको कह सकते हैं जादुई या तिलिस्मी। और चूँकि द लेसन का पूरा नाम है The Enchanted Pool, तो जादुई तालाब या तिलिस्मी तालाब, ये फर्स्ट लेसन है। ये लेसन नंबर 1 है Prose का। इसके ऑथर हैं, राइटर हैं सी राजगोपालाचारी। विद्यार्थियों, सी राजगोपालाचारी एक जाने माने लॉयर, फ्रीडम फाइटर, पॉलिटिशियन और राइटर, और उन्हें इंडिया का highest civilian award Bharat Ratna भी मिला। वेद और उपनिषद में आपका बहुत अच्छा ज्ञान था, तो उन्होंने महाभारत पे बहुत कुछ लिखा है। तो आजकल टीवी पे आप देख रहे होंगे महाभारत। महाभारत को उन्होंने अपने ढंग से बहुत ही रोचक तरीके से प्रस्तुत किया है। उसी महाभारत में से एक पार्ट निकाला गया है कहानी का, जिसका नाम The Enchanted Pool. ये एक जस्ट अंश है पूरे उनका जो लिखा हुआ महाभारत है उसमें से। विद्यार्थियों, ये जो लेसन है इसमें कुछ करेक्टर्स हैं, पहले परिचय करा दूं फिर मैं इसकी समरी आपको समझाता हूं। यक्ष मेन करेक्टर जो हैं, इस यक्ष हैं कौन? यक्ष इनफैक्ट एक यमराज हैं और उन्होंने यक्ष का रूप लिया है, लॉर्ड ऑफ डेथ यानी मृत्यु के देवता। यक्ष अर्थात वो व्यक्ति, यक्ष इस तरह के कॉन्सेप्ट है कि जो व्यक्ति अर्थात जो यक्ष का रूप धारण करता है वो अपने आप को अदृश्य कर सकता है, है ना, जैसे दिखाई ना दे। जैसे ऐसे मान लो आप मिस्टर इंडिया, हम्म। तो इसमें अन्य जो करेक्टर्स हैं वो है युधिष्ठिर, आप जानते हो, आप महाभारत में जानते हो युधिष्ठिर कौन है। युधिष्ठिर हैं सब पांडु, अर्थात पांडु के पुत्र। और पांडव जो हैं, पांडु के पांच पुत्र हैं, उनमें से पांचों को पांडव कहा जाता है, इसीलिए वो पांडु के पुत्र हैं। इनमें से जो पांच पुत्र हैं इनमें से तीन यानी युधिष्ठिर, भीम और अर्जुन, ये कुंती के पुत्र हैं, सन्स ऑफ कुंती। सहदेव और नकुल ये माद्री के पुत्र हैं। तो आपकी समझ में आया होगा कि इस कहानी में मुख्य रूप से छह करेक्टर्स हैं। एक तो यक्ष और पांचों पांडव, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, सहदेव और नकुल।
इस कहानी में इन लोगों का रोल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कहानी की समरी समझने की कोशिश करते हैं। समरी में कहानी की आप यूँ समझ लीजिए कि ऐसा कहते हैं कि जब शकुनी की चाल से युधिष्ठिर ने अपने चारों फोर ब्रदर्स और इवन द्रौपदी को जब दाव में हार गए तो क्या हुआ, यानी गैम्बलिंग, गैम्बलिंग समझते हैं आप, जुए में हार गए, तो उनको थर्टीन इयर्स का एग्जाइल, एग्जाइल का मतलब वनवास उन्हें मिला तेरह वर्ष का। तो वो वन में भटक रहे थे। एक दिन की बात है, उन्हें भटकते भटकते उन्हें बहुत तेज़ प्यास लगी, थर्स्ट, बहुत तेज़ जब प्यास लगी तो पांचों भाई और द्रौपदी साथ में थी। तो क्या हुआ, छोटे भाई नकुल से कहा कि नकुल जाओ देखो यार कहीं आसपास पानी मिलेगा क्या। तो नकुल ने पेड़ पे चढ़ के देखा तो देखा कि कहीं पक्षी उड़ रहे थे, तो उन्होंने कहा उधर पानी है भैया लग रहा है। तो उन्होंने ठीक है लेके आओ। नकुल चले गए। जब काफ़ी देर नहीं आए तो उन्होंने कहा यार नकुल तो आए नहीं, सहदेव तुम जाके देखो। सहदेव गए पानी लेने के लिए। सहदेव भी जब बहुत देर नहीं लौटे तो अर्जुन को भेजा, अर्जुन भी नहीं लौटे तो भीम को भेजा। और जब चारों भाई जा चुके थे तो बहुत भयंकर एक तो प्यास लग रही थी, थर्स्ट के संग में उन्हें एंजाइटी इस बात की थी कि ये एंजाइटी आप समझते हो, डीप वरी, बहुत गहरी चिंता थी, थोड़ा सा दुख मिश्रित कि आखिर ये लौटे क्यों नहीं। जब वो बहुत दुखी थे तो उन्होंने कहा बहुत अब इंतज़ार मैं नहीं करता, ऐसा करते हैं मैं, मैं भी जाके देखूं। तो युधिष्ठिर ने क्या किया, इंतज़ार तो छोड़ दिया और ख़ुद ही क्या करना है, उनको ढूंढने के लिए निकल पड़े उस डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में गए बताओ? जिस डायरेक्शन में उनके ब्रदर गए थे, किसी इधर जिधर गए थे उधर वो भी चलने लगे। घने जंगल की पगडंडियाँ हैं, तो सोच क्या रहे हैं ये चार, उनके दिमाग में क्वेश्चन आ रहे हैं कि आखिर भाई लौटे क्यों नहीं। Can they have been subjected to a curse? हमारे चारों भाई जो थे कहीं किसी श्राप के शिकार तो नहीं हो गए। कर्स आप समझते हो, curse, C U R S E. या फिर अभी भी वाटर की तलाश में भटक रहे हैं, पानी मिला ही नहीं है। या फिर कहीं वो ऐसा तो नहीं प्यास की वजह से फेंटेड, बेहोश हो गए हों, या फिर डाइड ऑफ थर्स्ट, या फिर प्यास से मर गए हों। ये क्या दुश्चिंता, जब कोई किसी का इंतज़ार कर रहे होते तो इस तरह के बहुत सारे भाव दिमाग में आते रहते हैं। तो इसी तरह के भाव उनके दिमाग में आए और वो निकल पड़े उन्हें ढूंढने के लिए।
अब रास्ते में क्या देख रहे हैं? वाइल्ड बियर, बहुत सारे भालू हैं, स्पॉटेड डियर हैं, बहुत सारे बिग बर्ड्स हैं, चिड़िया और जंगली जानवर। इस तरह से जाते जाते उन्हें आगे जाकर के एक तालाब मिलता है, क्लियर वाटर, बिल्कुल साफ पानी का तालाब है, चारों तरफ ग्रीन मीडो, हरा भरा चारों तरफ बना हुआ है, हरा भरा माहौल है। वहाँ जाकर उन्होंने क्या देखा कि उनके चारों भाई, चारों भाई जो हैं पड़े हुए वहाँ, किस तरह से पड़े हुए हैं? Like the flag poles. Flag poles जानते हो? हम्म? झंडे का डंडा, फ्लैग पोल्स की तरह, जैसे कि किसी स्टेम जो होता है, किसी पेड़ का तना होता है, या लॉग जिसे कह सकते हो, लट्ठे की तरह पड़े हुए हैं, निर्जीव। उनकी ये स्थिति देख करके वो बहुत दुखी हुए और उन्होंने भीम और अर्जुन के चेहरों को टच किया और रोने लगे और उन्हें इस बात का आश्चर्य हुआ, वो सरप्राइज थे, वंडर्ड थे इस बात पर कि who was powerful enough, who could kill these mighty persons like Arjun और भीम। इस बात का उन्हें बहुत कष्ट हुआ और वो रोने लगे और बोले, जब हमारा वनवास का अवधि पूरी होने वाली है तब तुम हमसे छीन लिए गए, लगता है दुर्भाग्य ने मेरा साथ नहीं छोड़ा, मिसफॉर्च्यून। लेकिन रोते रोते जो प्यास से भी बहुत बेचैन थे, तो क्या हुआ, सामने क्लियर वाटर देखा पानी को, नहीं चलो पहले क्या करते हैं, क्वेंच द थर्स्ट, प्यास बुझा लेते हैं। तो प्यास बुझाने की खातिर वो क्या हुआ, उस पानी में उतर गए। तो जब तालाब में उतरे पानी पीने के लिए, जैसे ही ठीक उसी समय क्या हुआ, एक voice without, voice without form, बिना रूप की या बिना शरीर की आवाज़ ने कहा, आवाज़ लगाई कि तुम्हारे भाई क्यों मरे पता है? Because they didn't heed my words, उन्होंने मेरे शब्दों पर ध्यान नहीं दिया। उन्होंने पानी पिया, क्या करने, विदाउट आंसरिंग माई क्वेश्चन, मेरे प्रश्नों के उत्तर दिए बिना। अगर तुम भी ऐसा ही करोगे, if you follow them you will face the same, है ना, प्रॉब्लम, अर्थात तुम भी मारे जाओगे। तो क्या है, ये जो पूल है, this pool belongs to me, ये तालाब मेरा है, इसलिए आंसर माई क्वेश्चंस फर्स्ट, मेरे प्रश्नों के उत्तर पहले दो, तब तुम पानी पी सकते हो।
तो उन्होंने बड़े ही विनम्रता से कहा, ठीक है महात्मन, आप मुझे सवाल पूछिए। ये है युधिष्ठिर की विनम्रता, ये है उनका एक धैर्य। अदरवाइज उनके चारों भाइयों से भी यही प्रश्न पूछे थे, जिन्होंने कि अपने अहंकार में, बल के घमंड में कह सकते हो, उसके बिल्कुल अनसुना कर दिया था। लेकिन युधिष्ठिर ने कहा, श्रीमन आप सवाल पूछिए, प्लीज़ आस्क योर क्वेश्चंस। तो क्या हुआ, उस आवाज़ ने, आवाज़ कौन है यहाँ पे? यक्ष। समझ में आ रहा है ये कौन है? यक्ष। और आपको बता ही चुका हूँ यक्ष कौन है रियलिटी में? यम, यमराज। तो उन्होंने सवाल पूछना शुरू किया। बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो कि कोई सामान्य ज्ञान नहीं, ये एक तरह से सोचने विचारने वाले सवाल हैं, नीति ज्ञान पर आधारित सवाल हैं। जैसे पहला सवाल पूछा, what rescues man in danger, इंसान को खतरे में कौन बचाता है? तो उन्होंने उत्तर दिया था करेज, साहस बचाता है। अगला क्वेश्चन इसी तरह पूछा, कौन सा ऐसा साइंस है जिसके पढ़ने से इंसान बुद्धिमान बनता है? तो उन्होंने कहा कोई ऐसा शास्त्र या साइंस है ही नहीं। वो क्या है? Association with the persons who are already wise. तो जो वाइज हैं उनके संग अगर आप रहोगे तो आप भी बुद्धिमान बन जाओगे। जैसे कि पहले गुरु के संग शिष्य रहते थे तो अपने आप ही ज्ञान की प्राप्ति हो जाती थी। हम्म। फिर पूछा what is swifter than the wind, हवा से भी तेज क्या है? इसी तरह से पूछा बताइए what is more faded than a dried straw, एक सूखे तिनके से भी ज़्यादा क्या मुरझाया हुआ होता है? तो उन्होंने कहा था a sorrow stricken heart. What befriends a traveller, एक यात्री का मित्र कौन होता है? तो यात्री का मित्र कौन होता है? लर्निंग, उसका अपना ज्ञान होता है। उसके बाद who accompany man in death, इंसान की मृत्यु हो जाने के पास उसके साथ कौन जाता है? तो उन्होंने कहा उसके साथ उसका धर्म जाता है, अर्थात उसके द्वारा जीवन भर किए गए कर्म जो होते हैं। सबसे बड़ा बर्तन कौन सा है, बिगेस्ट वेसल कौन सा है दुनिया का? तो उन्होंने कहा वो है क्या? अर्थ, जो सब कुछ अपने अंदर समा लेती है। उसके बाद व्हाट इज़ हैप्पीनेस क्या है? देखो बहुत अच्छा सवाल है। Happiness is the result of good conduct. आप अच्छे कार्य करोगे उसके परिणाम स्वरूप जो आपको एहसास होगा, जो फीलिंग होगी, वही हैप्पीनेस है। उसके बाद उन्होंने कहा ये बताओ किसके खो देने से, गिव अप कर देने से सुख प्राप्त होता है, दुख नहीं? तो उन्होंने कहा वो है एंगर, गुस्सा अगर हमारे पास से गायब हो जाए तो हम सुखी ही हो जाते हैं। अगली बार पूछी सबका प्रिय होने के लिए क्या त्याग देना चाहिए? तो उन्होंने कहा प्राइड, घमंड। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन उन्होंने पूछे। एक और क्वेश्चन बहुत अच्छा था, उन्होंने कहा रियल ब्राह्मण बनने के लिए क्या चाहिए? या जन्म से, अगर कहीं ब्राह्मण के घर जन्म लो, या ज्ञान से यानी कि नॉलेज प्राप्त कर लो आप, या फिर अच्छे कंडक्ट से। तो उन्होंने कहा बर्थ से भी कोई ब्राह्मण नहीं बनता, नॉलेज चाहे चारों वेदों का ज्ञान क्यों ना हो, अगर आप करेक्टर ख़राब है तो आप ब्राह्मण नहीं कहलाओगे, और कंडक्ट तो उन्होंने कहा जी हाँ, अच्छा कंडक्ट, अच्छा जिसका आचार विचार है, अच्छा व्यवहार, अच्छी सोच है, वही रियल ब्राह्मण कहलाएगा। कुछ ऐसे सवाल पूछे तो वो बहुत खुश हुए और उनसे कहा कि ये आप, मैं तो आपसे बड़ा खुश हूँ, आपने बड़े अच्छे प्रश्नों को उत्तर दिए, तो अब आपके जो चार भाई जो हैं, फोर ब्रदर्स, उसमें से किसी एक को मैं जीवित कर सकता हूँ, बोलो किसे करूँ? तो उनने कहा अगर ऐसी ही बात है तो भगवान आप ऐसा करो, नकुल को जीवित कर दो। तो उन्होंने कहा, बड़े आश्चर्य हुआ उनको, यक्ष को। उन्होंने कहा नकुल क्यों, जबकि भीम और अर्जुन इतने महान शक्तिशाली हैं, हैं अर्जुन तो तुम्हारी एक तरह से बाहें हैं, ताकत है, भीम जैसा शक्तिशाली कोई नहीं है, इनको छोड़ कर के नकुल क्यों? तो उन्होंने समझाया कि सुनो, मेरे पिता की दो पत्नियां थीं, एक का नाम कुंती और एक का माद्री। तो क्या है, कुंती के तीन पुत्रों में से मैं यानी युधिष्ठिर जीवित हैं, लेकिन माद्री का तो एक भी बेटा जीवित नहीं है, न नकुल ना सहदेव, इसलिए मैं चाहता हूँ एक बेटा मेरी दूसरी माँ का भी जीवित हो जाए। जब उन्होंने ऐसे पूछा, जब ये जवाब दिया तो बहुत खुश हुए कौन, यक्ष, और बोले मैं बहुत प्रसन्न हूँ। किस बात से प्रसन्न हूँ पता है? ये मेन शब्द है, याद रखिएगा, इम्पार्शियलिटी, यानी कि युधिष्ठिर की निष्पक्षता। उन्होंने कहा मैं तुम्हारी निष्पक्षता से बहुत खुश हूँ, क्योंकि युधिष्ठिर ने उन्हें समझाया था कि dharma is the only shield of man, not Arjuna और भीमा। अर्थात धर्म ही इंसान की सबसे बड़ी शील्ड होता है, ढाल होता है, भीम और अर्जुन नहीं। इसका मतलब ये निकला कि इंसान को कितना भी बुरा, कैसा भी समय आए, उसे अपने धर्म के मार्ग से हटना नहीं चाहिए। ऐसा सुन करके उन्होंने क्या किया, उनके चारों भाइयों को रिवाइव्ड यानी कि जीवन दान दे दिया, ऑल द फोर ब्रदर्स। और अंत में जब उन्होंने पूछा आप कौन हैं महाराज, ये तो बताइए, यक्ष तो आप हैं नहीं, तो उन्होंने कहा मैं यमराज हूँ, मैं तो बस तुम्हारी, तुम्हें, तुमसे मिलने आया था, तुम्हारी परीक्षा लेने आया था। तो ये है लेसन।